The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं COP 27 पर। COP 27 के अंतर्गत निम्नलिखित टॉपिक्स को इस वीडियो में देखेंगे, जिसमें पहला है एनडीसीज क्या हैं, इसके अलावा उत्सर्जन की तीव्रता एमिशन इंटेंसिटी क्या होती है, भारत का लक्ष्य क्या है, सीओपी क्या है यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ क्या है, यूएनएफ ट्रिपल सी क्या होता है। इसके अलावा देखेंगे मिटिगेशन वर्क प्रोग्राम यानी कि एमडब्ल्यूपी, ठीक है। इसके अलावा हम देखेंगे लॉस एंड डैमेज फंड क्या होता है, जो COP 27 में निकल करके आया, ऐतिहासिक हुआ और सभी देश सहमत हुए। इसके अलावा net zero emission क्या होता है इसे देखेंगे, और net zero emission के लिए भारत सरकार ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं इसे भी देखेंगे। मुख्य परीक्षा के लिहाज से ये वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ एडिशनल फैक्ट्स भी देखेंगे जो इस वीडियो से संबंधित हैं, यानी कि COP 27 से संबंधित हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं शर्म अल शेख की मानचित्र में स्थिति। मानचित्र आपके सामने है, ठीक है। ये लाल सागर है, ठीक है, और ये शर्म अल शेख है, ठीक है। ये पूरा मिस्र है, ठीक है, और मिस्र का ये सिनाई प्रांत है जहाँ पर ये शर्म अल शेख है, जहाँ पर COP 27 का सम्मेलन हुआ था 6 से 18 नवंबर 2022 को, ठीक है। इसके बाद कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा। आयोजन स्थल की बात करें तो मिस्र में हुआ है, शर्म अल शेख में, जो कि अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। सदस्य देशों की बात करें तो एक सौ अंठानवे, ठीक है, जिसमें एक सौ संतानवे देश हैं और एक क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण संगठन है, ठीक है। सचिवालय बात करें कोप का तो बॉन जर्मनी में है, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और पहला सम्मेलन भी जर्मनी में ही हुआ था, बर्लिन में उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। भारत में कोप का आयोजन हो चुका है, तो वर्ष आपको याद रखना है 2002, और कौन सा था, कोप 8, ठीक है। और आपको पता होगा जी ट्वेंटी का सम्मेलन भी भारत में होने जा रहा है सितंबर 2023 में, ठीक है। ये भी पहली बार होने जा रहा है जी ट्वेंटी का। और COP 28 का जो अगला सम्मेलन है वो अबू धाबी में प्रस्तावित है, ठीक है, जो यूएई की राजधानी है और इसी का पड़ोसी देश है कतर, ठीक है, जिसकी राजधानी है दोहा, ठीक है। यहाँ पर फीफा 2022 का आयोजन शुरू हो चुका है, इसे भी याद रख लीजिएगा, current affairs का क्वेश्चन है ये। लेते हैं भारत के लक्ष्य क्या-क्या हैं कोप के संदर्भ में, ठीक है। तो 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य है, ये पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। 2070 तक net zero emission टारगेट है भारत का, और 2030 तक, ठीक है, गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से लगभग 50 परसेंट संचय विद्युत शक्ति स्थापित करने की क्षमता प्राप्त करना, ठीक है। अगला लक्ष्य है 2030 तक अतिरिक्त वन और वृक्षों के आवरण से लगभग ढाई से तीन बिलियन टन CO2 के बराबर अतिरिक्त कार्बन संचय, ठीक है। इसके अलावा 2005 को आधार वर्ष मानते हुए 2030 तक, ठीक है, उत्सर्जन तीव्रता को 45 प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य है, इसे भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। अन्य देशों के संदर्भ में आधार वर्ष 2010 है, भारत के संदर्भ में ये 2005 है, अंतर याद रखिएगा। और 2030 तक 500 गीगावाट अक्षय ऊर्जा स्थापित करने का लक्ष्य है, ठीक है। डेडलाइन 2030 ही है, ठीक है, और यहाँ पर 500 गीगावाट है। इसके अलावा हम आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन देख लेते हैं जो H C S prelims re exam में पूछा गया था, ग्लासगो से संबंधित कोप 26, ठीक है। इसी तरह से आगे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कोप 26 में भारत के जलवायु परिवर्तन के निम्नलिखित मकरंद तत्वों को प्रदर्शित किया गया था। 2030 तक 1000 गीगावाट गैर जीवाश्म ऊर्जा कैपेसिटी तक पहुंच। तो ऊपर आपने लक्ष्य देखा है जिसमें 1000 गीगावाट तक की बात नहीं की गई है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट गलत होते ही ये कट जाता है, एलिमिनेट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद दूसरा है 2030 तक अपनी ऊर्जा जरूरतों का 50 प्रतिशत नवीकरणीय ऊर्जा से, ठीक है। तो ये लक्ष्यों में आप ऊपर देख चुके हैं, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। अब से 2030 तक कुल प्रक्षिप्त यानी कि प्रोजेक्टेड कार्बन उत्सर्जनों में एक बिलियन टन की कटौती, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। इसके अलावा 2005 के स्तर से अर्थव्यवस्था में कार्बन तीव्रता को 2030 तक 45 परसेंट करना, ये भी आप ऊपर देख चुके हैं, तो ये भी करेक्ट हो जाता है। 2090 तक नेट जीरो उत्सर्जन की लक्ष्य, तो आपने ऊपर देखा 2090 नहीं बल्कि यहाँ पे 2070 था, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो इस तरह से आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दो, तीन और चार, ठीक है। तो इस तरह से एलिमिनेट कर सकते हैं और आगे भी इस तरह का प्रश्न पूछा जाएगा। इसके बाद हम आगे देखते हैं <clears throat> NDC क्या है, यानी कि नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है स्टेटमेंट के तौर पर या मुख्य परीक्षा में भी पूछा जा सकता है। तो एनडीसी जो है जान लीजिए, एक देश द्वारा अपने जलवायु लक्ष्यों की दिशा में कार्य करने हेतु एक योजना होती है और इसे 2015 में पेरिस समझौते में अपनाया गया था, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में, ठीक है, एनडीसी के संदर्भ में इसे कब अपनाया गया था, तो 2015 में पेरिस समझौते। और पेरिस समझौते के प्रत्येक, ठीक है, प्रत्येक पक्षकार को एनडीसी तय करने होते हैं, ठीक है, और इसे प्रत्येक पाँच वर्ष में अपडेट भी करना होता है, इस बात को भी याद रखिएगा। और प्रत्येक पाँच वर्ष में U N F triple C सचिवालय को प्रस्तुत भी करने होते हैं। तो एनडीसी के संदर्भ में इतनी बातें याद रखिएगा। 2015 में पेरिस समझौते में अपनाया गया था, ठीक है, और जो भी इसकी पार्टीज़ हैं, प्रत्येक पक्षकार जो है उसे तय करने होते हैं एनडीसीज, और पाँच वर्ष में अपडेट भी करना होता है, और उसके बाद पाँच वर्ष में U N F triple C सचिवालय को प्रस्तुत भी करना होता है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए 2015 का पेरिस समझौता और अद्यतन एनडीसी यानी कि अपडेटेड एनडीसीज। तो 2015 में जो भारत का लक्ष्य था पेरिस समझौते के अंतर्गत 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता एमिशन इंटेंसिटी को 33 से 35 परसेंट तक कम करना था 2005 के स्तर से। भारत का जो लेवल है वो 2005 ही है, ठीक है। और इसे अगस्त 2022 में भारत ने अपडेट किया, ठीक है। 2030 तक अपने सकल घरेलू उत्पाद की उत्सर्जन तीव्रता को 45 परसेंट तक कम करना, ठीक है। तो यहाँ पे 33 से 35 था, जिसे भारत ने अपग्रेड करके 45 कर दिया। बाकी सारी बातें सेम हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं उत्सर्जन तीव्रता आखिर क्या होती है, एमिशन इंटेंसिटी क्या होती है। ऊपर आपने टर्म देखा था तो इसे भी जान लीजिए। सकल घरेलू उत्पाद की प्रत्येक इकाई के लिए उत्सर्जित उत्सर्जन की कुल मात्रा उत्सर्जन तीव्रता कहलाती है, ठीक है। इंग्लिश में देख लें, it is the total amount of emission emitted for every unit of GDP, ठीक है। इसी को कहते हैं उत्सर्जन तीव्रता, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं पार्टियों का सम्मेलन यानी कि conference of the parties COP क्या होता है। तो सीओपी यूएनएफ ट्रिपल सी का सर्वोच्च निर्णय लेने वाला प्राधिकरण है, अथॉरिटी है, ठीक है। किसका है? यूएनएफ ट्रिपल सी का सर्वोच्च निर्णय लेने वाला प्राधिकरण है, इसे याद रखिएगा। पहली बैठक इसके ऊपर देख चुके हैं, जर्मनी में हुई थी। और इसका उद्देश्य क्या है? जलवायु आपदा की ओर ध्यान दिलाना और जलवायु परिवर्तन को रोकने की दिशा में प्रयासों को बढ़ावा देना, ठीक है। COP 27 में 2030 तक 45 फीसदी कार्बन उत्सर्जन में कमी पर सहमति बनी है, ठीक है। इसके बाद अगला जो है वो है पेरिस समझौता, इसे जान लीजिए, वेरी important points हैं सारे ये, ठीक है। तो इसके बाद देखेंगे पेरिस समझौता यानी कि पेरिस एग्रीमेंट क्या है। तो यह एक कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय जलवायु संधि है। इसी स्टेटमेंट को याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसे 2015 में कोप ट्वेंटी फर्स्ट में अनुमोदित किया गया था, ठीक है। वर्ष भी याद रखिएगा, और कोप ट्वेंटी फर्स्ट में, और 12 दिसंबर 2015 को यानी कि उसी वर्ष एक सौ छियानवे देशों द्वारा अपनाया गया और नेक्स्ट ईयर में 2016 में इसे लागू कर दिया गया, ठीक है। मुख्य लक्ष्य इसका क्या है? तो मुख्य लक्ष्य है पूर्व औद्योगिक स्तरों की तुलना में औसत वैश्विक तापमान दो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे और अधिमानतः डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होने दिया जाए, ठीक है। और इसी समझौते के अंतर्गत ग्रीन क्लाइमेट फंड की स्थापना की गई थी। ये आपसे पूछा जा सकता है ग्रीन क्लाइमेट फंड की स्थापना कब हुई या किस समझौते के अंतर्गत हुई, तो पेरिस समझौते के अंतर्गत हुई। कब हुई? 2015 में, ठीक है। और ये ग्रीन क्लाइमेट फंड विश्व का सबसे बड़ा जलवायु कोष है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखिएगा। यह विकासशील देशों को अपने एनडीसीज ऊपर आप देख चुके हैं एनडीसीज क्या होते हैं, एनडीसीज को हासिल करने और उत्सर्जन को कम करने की दिशा में काम करने में मदद करता है ग्रीन क्लाइमेट फंड, ठीक है। इसके बाद देखते हैं मिटिगेशन वर्क प्रोग्राम क्या होता है, जिसे शमन कार्यक्रम कहा जा सकता है, ठीक है। प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पॉर्टेंट है ही ये सभी पॉइंट, और मुख्य परीक्षा में सीधे तौर पर भी पूछा जा सकता है, तो आप एज it is लिख सकते हैं, ठीक है। ग्लासगो में COP 26 में सभी पक्ष, पक्षों ने स्वीकार किया था, यानी कि देशों ने स्वीकार किया था कि 2030 तक वैश्विक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन में 45% की कमी की जाएगी 2010 के स्तर की तुलना में, ठीक है। भारत के संदर्भ में ये 2005 है, ठीक है। वैश्विक तापमान को 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होने दिया जाएगा, यानी कि 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही सीमित रखना जरूरी है, ये तय हुआ, ठीक है। इसीलिए शमन महत्वाकांक्षा और कार्यान्वयन को तत्काल बढ़ाने के लिए शमन कार्यक्रम बनाए गए, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है शमन कार्यक्रम या मिटिगेशन वर्क प्रोग्राम या एमडब्ल्यूपी कब बनाए गए, ठीक है। तो COP 26 में ग्लासगो में, ठीक है। जान लीजिए शमन का मतलब क्या होता है। मिटिगेशन का मतलब होता है उत्सर्जन को कम करना, ठीक है। मिटिगेट का मतलब ही होता है कम करना, ठीक है। इंग्लिश टर्म है मिटिगेट, इसका मतलब होता है कम करना। और महत्वाकांक्षा का अर्थ है मजबूत लक्ष्य निर्धारित करना, और कार्यान्वयन का अर्थ है नए और मौजूदा लक्ष्यों को पूरा करना, ठीक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं लॉस एंड डैमेज फंड या एल एंड डी फंड, ठीक है, जिसे नुकसान और क्षति कोष कहा जाता है, ठीक है। COP 27 में, ठीक है, ये निकल करके आया था। सभी देशों के प्रतिनिधि नुकसान और क्षति कोष स्थापित करने पर सहमत हुए, ठीक है। नुकसान और क्षति कोष जलवायु परिवर्तन के प्रति जो संवेदनशील विकासशील देश हैं उनको जो भी नुकसान होता है, जो भी क्षति होती है, उसकी भरपाई करने में ये मदद करेगा, ठीक है। और सभी देश जो है लंबे समय से प्रतीक्षित इस फंड के लिए सहमत हुए, ठीक है। इसीलिए ये ऐतिहासिक है, हिस्ट्रिक है। इसके बाद हम आगे देखते हैं आखिर COP 26 जो 2021 वाला था उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2070 तक net zero उत्सर्जन हासिल करने का लक्ष्य निर्धारित किया था। तो देखते हैं क्या है ये नेट जीरो, ठीक है, उत्सर्जन और इसे हासिल करने के लिए भारत सरकार ने क्या कदम उठाए हैं। मुख्य परीक्षा में सीधे तौर पर आपसे पूछा जा सकता है शून्य उत्सर्जन क्या है और इसके लिए भारत सरकार ने या भारत ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं, ठीक है। तो मुख्य परीक्षा में यदि क्वेश्चन आता है तो आप एज it is लिख सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो भी पॉइंट्स हैं प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से या वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। तो पहले देख लीजिए net zero emission क्या होता है। तो नेट जीरो का मतलब होता है ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को शून्य के बिल्कुल करीब ले जाना, ठीक है। ये मतलब है नेट जीरो का, शून्य के करीब ले जाना, बिल्कुल जीरो नहीं करना बल्कि जीरो के नज़दीक हो जाना। कोई भी देश नेट जीरो उत्सर्जन तब हासिल कर पाता है जब वो पर्यावरण में सिर्फ उतना ही उत्सर्जन करता है जितना वो सोख लेता है, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे शून्य उत्सर्जन के लिए भारत सरकार ने कौन-कौन से कदम उठाए हैं, ठीक है। पहला है 2030 तक गैर जीवाश्म ऊर्जा स्रोतों से 50% स्थापित विद्युत उत्पादन क्षमता का लक्ष्य, ठीक है। और दूसरा है लाइफ, ठीक है, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ठीक है। इसके लिए जन आंदोलन सहित संरक्षण और संयम की परंपराओं और मूल्यों के आधार पर जीवन जीने के स्वस्थ और टिकाऊ तरीके को आगे बढ़ाना, ठीक है। और अगला है 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन आधारित ऊर्जा संसाधनों से 50% संचयी विद्युत शक्ति स्थापित करने का लक्ष्य, ठीक है। अगला है 2030 तक अतिरिक्त वन और वृक्षों के आवरण से 2.5 से 3 बिलियन टन CO2 के बराबर अतिरिक्त कार्बन संचय करने की योजना, ठीक है। इसके बाद अगला है जलवायु परिवर्तन के जो संवेदनशील एरियाज हैं जैसे कृषि है, जल संसाधन है, हिमालयी क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र है या स्वास्थ्य और आपदा प्रबंधन के लिए, ठीक है, विकास कार्यक्रमों में निवेश बढ़ा करके जलवायु परिवर्तन के अनुकूलन करने का लक्ष्य रखा गया, ठीक है, एडेप्टेशन का। और शमन और अनुकूलन कार्यों को लागू करने के लिए विकसित देशों से और घरेलू और अतिरिक्त धन जुटाने की भी योजना है, ठीक है, ताकि मिटिगेशन वर्क प्रोग्राम को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया जा सके, ठीक है। भारतीय रेलवे ने 2030 तक नेट जीरो उत्सर्जन हासिल करने का लक्ष्य भी निर्धारित किया है, ठीक है। इसके अलावा भारत सरकार एलईडी बल्ब को बढ़ावा देने के लिए भी अभियान चला रही है, ठीक है। एलईडी बल्ब पर आप जानते हैं सब्सिडी मिलती है, ठीक है, जिससे वो सस्ता मिलता है आपको। और इसके, इससे भी प्रत्येक वर्ष 4 करोड़ टन उत्सर्जन कम हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा ऊर्जा दक्षता ब्यूरो यानी कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी और एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए राष्ट्रीय संवर्धित ऊर्जा दक्षता मिशन के अंतर्गत कई इनिशिएटिव लिए हैं, ठीक है। इसके अलावा प्रतिपूरक वनीकरण कोष अधिनियम 2016 के अंतर्गत प्रतिपूरक वनीकरण प्रबंधन योजना प्राधिकरण, इसे याद रखिएगा, इस कोष में जो भी जमा राशि है उसका उपयोग वनों की कटाई की भरपाई करने और पेड़ों की स्थानिक प्रजातियों को शामिल करते हुए हरित आवरण को बहाल करने के लिए किया जाएगा, ठीक है। ग्रीन बेल्ट को बहाल करने के लिए किया जाएगा। ग्रे और ग्रीन हाइड्रोजन के लिए हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन भी शुरू किया गया है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं कुछ एडिशनल फैक्ट्स जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्ज़ाम के लिए। पहला है वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी कि CCPI 2023, ठीक है, जो हाल ही में जारी हुई है। भारत की रैंक इसमें आठवीं है, ठीक है। 2022 में और 2021 में भारत की रैंक दसवीं थी, ठीक है। और इस बार रैंक में सुधार हुआ है, ठीक है, दो अंकों का और आठवीं रैंक है, ठीक है। पहले, दूसरे और तीसरे स्थान जो है खाली हैं, चौथे नंबर पर डेनमार्क है, ठीक है। इसके बाद संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी सैटेलाइट की मदद से हर देश के मीथेन लेवल के आंकड़ों की निगरानी करेगा, ठीक है। ये यूएनईपी ने इनिशिएटिव लिया है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड के बाद आप जानते हैं मीथेन दूसरी सबसे बड़ी प्रदूषक गैस होती है, ठीक है। तापमान को वायुमंडल में रोकने में CO2 से 80 गुना ज़्यादा ताकतवर होती है, ठीक है। इसका स्रोत क्या है? तो मीथेन आप जानते हैं धान जैसी पानी में पैदा होने वाली फसलों से, ठीक है। इसके अलावा खनन गतिविधियों से, अपशिष्ट निपटान से, जीवाश्म ईंधन और पशुओं के कारण मीथेन गैस का उत्सर्जन सबसे ज़्यादा होता है। विश्व में लगभग 60% मीथेन गैस का उत्सर्जन जो है वो मानवीय गतिविधियों से होता है, ठीक है। तो यूएनईपी की स्थापना कब हुई थी ये भी जान लीजिए, 5 जून 1972 को। और इसका जो हेड ऑफिस है, हेडक्वार्टर्स है केन्या नैरोबी में है, अफ्रीका महाद्वीप में, ठीक है। यूएनईपी द्वारा उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट जारी की जाती है जो हाल ही में जारी हुई है। इसमें भारत सहित शीर्ष अन्य छह देश शामिल हैं, ठीक है, जिसमें चीन है, यूरोपियन यूनियन है, इंडोनेशिया है, ब्राज़ील है, रसिया है और अमेरिका है, ठीक है। भारत का स्थान इसमें सातवां है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। इसके अलावा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने मथुरा में देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करने की घोषणा की है। ये परियोजना ग्रे हाइड्रोजन से संबंधित है। तो ये थे कोप से संबंधित सभी वेरी important points जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से वेरी इंपॉर्टेंट है। सभी बिंदुओं को ठीक से तैयार कर लीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।